जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों आज यहां पर सीडीपी के ऐसे टॉप 30 क्वेश्चंस देखेंगे, ऐसे टॉप लेवल के क्वेश्चंस देखेंगे जिन क्वेश्चंस को अगर आप देख लेते हैं तो परीक्षा में साथियों कोई माई का लाल आपको हराने वाला पैदा नहीं हुआ। यानी कि 30 क्वेश्चंस को देखकर अपने एग्जाम को क्रैक कीजिए। बहुत तेजी के साथ साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर से गुजरेंगे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि गर्भ में संतान सबसे ज्यादा प्रभावित होती है। तो गर्भ में जो संतान होती है सबसे ज्यादा साथियों मां के पोषण से प्रभावित होती है, ना कि टीवी देखने से, ना कि आस पड़ोस से, ना कि पूर्वजों से। इसलिए आंसर अगर आपका है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए कि मानव जीवन की मनोभौतिक एकता क्या कहलाती है, बताइए। तो साथियों क्या कहलाती है? अगर बात करें मन और शरीर का विकास, या शरीर और हड्डियों का विकास, या साथियों शरीर तथा हृदय का विकास, या साथियों आत्मा और मांसपेशियों का विकास। तो यहां पर साथियों आपका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, और जिनका आंसर यहां पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। 2 से 5 वर्ष की आयु साथियों क्या कहलाई जाती है? देखिए जो भी आपका सीटेट का एग्जाम लगा हुआ है 2024 में, उस सीटेट के एग्जाम के लिए ये 30 क्वेश्चन साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 2 से 5 वर्ष की आयु साथियों क्या कहलाई जाती है, ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए अगर शैशवावस्था की बात करते हैं तो 0 से 5 वर्ष की आयु शैशवावस्था कहलाई जाती है। बालावस्था की आयु की बात करें तो 5 से 12 वर्ष की आयु कहलाई जाती है, और किशोरावस्था की बात करें तो 13 से साथियों 18 लगभग वर्ष की आयु क्या कहलाई जाती है, आपको ध्यान रखना है किशोरावस्था कहलाई जाती है। यहां पर आंसर की अगर बात करेंगे तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, शैशवावस्था के साथ जाएगा। तो जिनका आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है। गर्भ में सबसे पहले किसका निर्माण होता है आपसे पूछा जा रहा है। तो साथियों गर्भ में सबसे पहले बच्चे के सिर का निर्माण होता है, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर जिनका बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। बालक के सिर एवं मस्तिष्क का सबसे ज्यादा विकास किस अवस्था में होता है, बताने की कोशिश कीजिए। देखिए यहां पर अगर बात करें ना, वही आ गया बालावस्था की जब हम बात करते हैं तो 5 से 12 वर्ष होता है, किशोरावस्था की बात करते हैं तो 13 से 18 वर्ष होता है, और शैशवावस्था साथियों 0 से 5 वर्ष का होता है, और जो प्रौढ़ावस्था होता है वो 18 वर्ष से ऊपर तक का होता है, लगभग 60 वर्ष का। तो यहां पर साथियों आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, बालक के सिर एवं मस्तिष्क का सर्वाधिक विकास किस अवस्था में होता है, तो कहा जा सकता है साथियों शैशवावस्था में होता है। तो जिनका आंसर यहां पर बी तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। चलिए उसके बाद देखिए जन्म के समय शिशु में कितनी हड्डियां होती हैं, तो जन्म के समय तो साथियों 270 हड्डियां होती हैं, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए बीज अवस्था किसे कहा जाता है, कि 0 से 2 सप्ताह तक की आयु को बीज अवस्था कहते हैं, या 2 से 8 सप्ताह की उम्र को, या 8 से 16 सप्ताह, या जन्मजात होती है। तो यहां पर कहा जा सकता है साथियों शुरू के जो 14 दिन होते हैं, यानी कि 0 से 2 सप्ताह की अवस्था को बीज अवस्था कहा जाता है, आपको ध्यान रखना है।
बालक अपनी मां को पहचानना प्रारंभ कर देता है कितने महीने से, आपसे पूछा जा रहा है। तो अगर बात करें साथियों लगभग लगभग तीन महीने आपको ध्यान रखना है। तीन महीने का जब बच्चा हो जाता है तो वो अपनी मां को पहचानना शुरू कर देता है, इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। अब उसके बाद देखिए साथियों, ऐसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे ही नहीं यूट्यूब पर। क्यों? क्योंकि ये पूरे बाल मनोवैज्ञानिक की अगर बात करें, बाल विकास की अगर बात करें तो सबसे चुनिंदा क्वेश्चन साथियों ये लिए गए हैं। बालक जमीन पर से अपने पसंद की वस्तु उठा लेता है, आपके अनुसार उस बालक की आयु लगभग लगभग कितनी होगी? तो लगभग लगभग साथियों आठ से नौ माह की उसकी आयु होगी जब बच्चा क्या करता है, जमीन से कोई वस्तु उठा लेता है। उसके बाद देखिए दसवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार कितना होता है? तो कितना होता है साथियों, आप लोग ध्यान रखेंगे 350 ग्राम का होता है। अब उसके बाद देखिए सीखने का आदर्श काल किसे माना जाता है बताइए। तो साथियों सीखने का आदर्श काल जो माना जाता है, जो पाँच से पाँच वर्ष तक की आयु होती है, शैशवावस्था, इसी को ही कहा जा सकता है साथियों सीखने का आदर्श काल ये होता है, क्योंकि इसमें बच्चे को जिस टाइप से जो कुछ भी सिखाओगे वो लगभग लगभग एक लंबे अरसे तक वही करता रहेगा। अगर उसको मोबाइल चलाना सिखाओगे, यूट्यूब की वीडियो चलवाना सिखाओगे तो वो वही करता रहेगा दस पंद्रह बीस साल तक, ठीक है। तो कल्पना जगत में विचरण होता है साथियों, किसका होता है ये आप लोग ध्यान रखेंगे, शैशवावस्था और किशोरावस्था का होता है, इसलिए आंसर आपका डी के साथ जाएगा। बालक मुख्य रंगों की पहचान कर लेता है, यानी कि कितने साल का जब बच्चा हो जाता है तो वो साथियों बालक जो होता है वो रंगों की पहचान करने लगता है, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो लगभग लगभग वही साथियों पांच वर्ष तक का जब बालक हो जाता है तो वो रंगों की पहचान करने लगता है। अब उसके बाद देखिए मिथ्या परिपक्वता का काल किसे कहा जाता है, आपसे पूछा जा रहा है साथियों, बताइए। तो जो साथियों अगर बात करें बाल अवस्था की एज होती है, बाल अवस्था का काल होता है, इसी को मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है। आंसर आपका जाएगा बी के साथ। छोटे छोटे वाक्यों को बोलना तथा तीन पहियों की साइकिल चलाना, यह कार्य किस अवस्था में होता है? तो साथियों किस अवस्था में होता है ये आपसे पूछा जा रहा है साथियों, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। जो छोटी छोटी साइकिल आपने देखी होगी, इस प्रकार की कुछ साइकिल वो बनी होती है, यहाँ पर बच्चा इसको ऐसे करके चलाता है, तो ये किस अवस्था में चलाता है आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो ये तो साथियों वही लगभग चार साल का हो जाता है बच्चा, या जब पाँच साल का हो जाता है तो उसी कंडीशन में, उसी स्थिति में बच्चा क्या करता है, छोटे छोटे वाक्यों को बोलना शुरू करता है और जो तीन पहिए वाली साइकिल होती है इसको चलाना शुरू करता है शैशवावस्था में। उसके बाद देखिए मतलब शैशवावस्था का बिल्कुल एंड होता है उस समय। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि कार्ल्स की कार्ल सी गैरिसन ने किस विधि का अध्ययन किया था? तो किस विधि का अध्ययन किया था साथियों, आपको ध्यान रखना है, लंबात्मक विधि का अध्ययन किया था, इसलिए राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। निम्न में से किस घटना की ओर बालक सबसे पहले आकर्षित होना प्रारंभ करता है? देखिए जब बालक साथियों अगर बात करें छोटा होता ना शैशवावस्था में, तो कहीं पर भी साथियों क्या कोई किसी भी तरीके की लाइट जलेगी ना तो तुरंत बच्चा उसकी तरफ देखेगा। इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। बालक की जिज्ञासा को किया जाना चाहिए, दमन किया जाना चाहिए, शांत किया जाना चाहिए, उत्तेजित किया जाना चाहिए या सक्रिय किया जाना चाहिए। देखिए दमन नहीं कह सकते हम लोग, ठीक है। मान लीजिए बालक के अंदर कोई जिज्ञासा है, बालक कुछ भी पूछता है आपसे, मान लीजिए वो अगर आपसे कुछ भी पूछ लेता है कि ये सूरज इधर से क्यों निकलता है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमारा कर्तव्य ये होगा कि उस बात का उसको जवाब दे, यानी कि उसकी जिज्ञासा को शांत किया जाए, ताकि वो जिज्ञासा उत्तेजित करना तो सही नहीं होगा, ठीक है, और जिज्ञासा उसके खुद अंदर से ही आएगी, तो इसलिए कहा जा सकता है उसकी जिज्ञासा को शांत करना होगा, यानी कि उसकी जिज्ञासा को क्या करना होगा, उसका उत्तर देना होगा, उसको वो चीज़ बताना होगी जिसकी, जिस बात की उसके अंदर जिज्ञासा है। इसलिए आंसर आपका भी हो जाता है। सीखना क्या है, तो सीखना एक साथियों मानसिक प्रक्रिया है, शारीरिक प्रक्रिया है, सामाजिक प्रक्रिया है या साथियों नैतिक प्रक्रिया है। तो कहा जा सकता है, आपको ध्यान रखना है, सीखना एक मानसिक प्रक्रिया है। आंसर आपका ए के साथ। भारत में बाल विकास की शुरुआत कब हुई थी, या आपसे पूछा जा रहा है साथियों, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। चलिए तो अगर बात करें साथियों कब इसकी शुरुआत हुई थी, तो भारत में बाल विकास की शुरुआत 1930 में हुई थी, या आप लोग ध्यान रखेंगे। विकास जो होता है ना वो प्रारंभ होता है साथियों कब से, क्या गर्भावस्था से ही प्रारंभ हो जाता है, शैशवावस्था से, किशोरावस्था से या बाल अवस्था से? तो मैं साथियों कह सकता हूँ गर्भ में ही जो होता है बालक का विकास आरंभ हो जाता है और यह जीवन पर्यंत तक चलता है। उसके बाद देखिए बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत का प्रतिपादक कौन था बताइए। तो साथियों कौन थे, थॉर्नडाइक का नाम आप लोग ध्यान रखेंगे, ये बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के प्रतिपादक माने जाते हैं। उसके बाद देखिए तेईसवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताने की कोशिश कीजिए। साथियों अगर चैनल पर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करेंगे और उसके अलावा साथियों एक प्यारा सा कमेंट लिखेंगे कमेंट सेक्शन में कि क्लास ये प्रश्न आपको कैसे लग रहे हैं, क्या आपको कम समय में वो कंटेंट आपको दिया जा रहा है जो एग्जाम में आपको देखने को मिलता है, सब कुछ बताएंगे, सारी जानकारी देंगे। चलिए तो बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में माता पिता को भूमिका निभानी चाहिए, कैसी भूमिका निभानी चाहिए, क्या नकारात्मक तो नहीं, क्या तटस्थ तो बिल्कुल नहीं, क्या सहानुभूति प्रण या अग्रोन्मुखी? तो बिल्कुल सही आंसर आपका जो जाएगा वो साथियों अग्रोन्मुखी के साथ जाएगा, इसलिए आंसर जिनका सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है बताइए। तो अगर बात करें साथियों वंशानुक्रम भी इसका राइट आंसर होगा और वातावरण भी इसका राइट आंसर होगा, यानी कि सबसे बेहतर जो आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं, तो किसे बेहतर मानते हैं? प्राथमिक विद्यालयों के जो बालक होते हैं ये वीडियो अनु अनुरूपण को मानते हैं तो नहीं साथियों, प्रदर्शन को भी नहीं कहा जा सकता, लेकिन स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव जो होगा साथियों ये सबसे बेहतर मानते हैं, इसलिए आंसर आपका सी के साथ जाएगा। जिस प्रक्रिया में व्यक्ति दूसरों के व्यवहार से सीखता है न कि प्रत्यक्ष अनुभव से, इसको क्या कहा जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए कहा जा रहा है कि व्यक्ति दूसरों के व्यवहार से सीखता है, तो जो दूसरों के व्यवहार से सीखा जाएगा और ना कि प्रत्यक्ष अनुभव से, उसको साथियों सामाजिक अनुभव कहा जाएगा, सामाजिक सॉरी अधिगम कहा जाएगा। इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से किसका हिस्सा होता है बताइए, बौद्धिक विकास का, शारीरिक विकास का, सामाजिक विकास का या संवेगात्मक विकास का। तो अवधारणाओं का विकास जो होता है ना, ये साथियों बौद्धिक विकास का आपको ध्यान रखना है, मुख्य रूप से हिस्सा होता है। इसलिए राइट आंसर जिनका है ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। बालक की जिज्ञासा को किया जाना चाहिए। अब साथियों लगभग तीन क्वेश्चंस हम लोग वो क्वेश्चंस देखेंगे जो मैं आपको इसी क्लास में करवा चुका हूं और देखना है मुझे कि आप उसका आंसर दे सकते हो या नहीं दे सकते हो। तो कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या है। तो शांत मैंने आपको बताया था, तो अगर आपका भी आंसर शांत है तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए, सीखना क्या है? तो सीखना एक मानसिक क्रिया है या जटिल क्रिया है, ठीक है, या सामाजिक प्रक्रिया है या नैतिक प्रक्रिया। तो कहा जा सकता है साथियों मा सीखना एक मानसिक प्रक्रिया है। राइट आंसर आपका ए के साथ। भारत में बाल विकास की शुरुआत कब की गई? तो कब की गई साथियों? 1930 में की गई, 1930 में की गई। आप सभी लोगों को याद रखना है। तो ये साथियों बाल विकास के टॉप गोल्डन थर्टी क्वेश्चंस आपने देखे। उम्मीद करता हूँ क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो क्लास को एक बार लाइक करके वीडियो को शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।